तो आज मैं स्टार्ट करता हूँ BASICS of DIVISION। तो BASICS of DIVISION पढ़ने से पहले हम लोग को कुछ और बेसिक्स जानना जरूरी है। जैसे कि मैं एग्जांपल लेता हूँ, जैसे a into 1 क्या होता है, तो a into 1 होता है a। फिर अगर मान लिया मैंने, मान लीजिए b into 1, तो ये क्या होता है b। इससे हम लोग को एक चीज़ पता चल रहा है कि अगर a into 1 means 1 को हम लोग किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो जो टर्म है वो सेम ही आता है। ओके, या फिर a into 0 किया मैं, ठीक है, a into 0 क्या होता है, 0 होता है। या 1 इंटू 0 क्या होगा, 0। मीन्स 0 को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करने से आंसर हमारा आता है 0। ठीक है, ये थोड़ा ध्यान रखिएगा। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर इसमें आपको कंफ्यूजन है तो थोड़ा आपको प्रॉब्लम हो सकता है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं BASICS of DIVISION पे। तो सबसे पहले हम लोग कुछ एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे मैं बोला कोई भी नंबर, जैसे मैं एग्जाम्पल लेता हूँ कोई भी नंबर, मतलब मान लीजिए a, तो a को अगर हम 0 से divide करेंगे तो क्या होगा, तो इसका आंसर होता है infinity, या फिर नल भी बोलते हैं, नील भी बोलते हैं, कुछ भी आप बोलिए, infinity बोलिए या फिर not defined भी बोल सकते हैं। ठीक है, इसको not defined भी बोलते हैं, not defined. ठीक है, कहीं कहीं आपको ये लिखा हुआ दिखेगा आपके बुक्स में। ठीक है, इस साइन को उल्टा 8 लिख दीजिएगा ऐसे। ठीक है, तो a by 0 is equals to infinity होता है। ठीक है, और ये आपको infinity या not defined कहाँ पर देखने को मिलेगा कि रैशनल नंबर क्या होता है, तो रैशनल नंबर हम लोग जानते हैं, रैशनल, ठीक है, रैशनल नंबर क्या होता है, बोला जाता है कि p by q के फॉर्म में होना चाहिए, where q is not equal to 0। तो ये q is not equal to 0 क्यों बोलता है, इसलिए बोलता है क्योंकि वो इस फॉर्म में आ गया। जैसे यहाँ पर मान लिए मैं कर देता हूँ p by 0, तो ये क्या होगा यहाँ पर, ये होता है infinity. इसलिए बोला जाता है कि p by q के फॉर्म में होना चाहिए और वेयर q जो होगा वो 0 नहीं हो सकता। तो 0 क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि 0 अगर हुआ तो उसका जो वैल्यू होगा not defined होगा। ठीक है, मतलब infinity कुछ भी हो सकता है, मतलब बता नहीं सकते कि वो क्या होगा। ठीक है, और मान लीजिए ये जैसा हो गया a by 0 या p by 0 या कुछ भी नंबर, a मतलब क्या होता है, ये वेरिएबल है, इस वेरिएबल में मैं कुछ भी लिख सकता हूँ, कुछ भी मतलब 1 2 3 कुछ भी, या फिर 0 divided by 0 is not defined और infinity. और अगर मैं इसका रिवर्स कर देता हूँ, मान लीजिए 0 बाय ए कर दिया तो इसका आंसर क्या होगा आपका, zero होता है। ठीक है, तो मैं इन दोनों के बारे में आपको थोड़ा सा बताता हूँ ये होता कैसे है। ठीक है, आपको इसके और भी बहुत सारे तरीके मिलेंगे। ठीक है, तो आप उससे भी आप देख सकते हो कि क्या क्या हो सकता है। तो मैं थोड़ा सा इसको मैं डिफाइन करने की कोशिश करता हूँ। जैसे मैं एग्जांपल लिया a/0, ठीक है, और इसका हम लोग को पता है क्या होता है कि infinity मतलब not defined होता है। ओके, या फिर मैं एग्जांपल लेता हूँ 2/0, 2/0 मतलब भी क्या होगा, infinity मतलब not defined. मैं ऐसा साइन दे रहा हूँ तो आप समझ जाइए कि not defined है, क्योंकि मैं बार बार लिखने जाऊँ तो टाइम भी वेस्ट होगा ना बच्चों, तो आप इस चीज पे ध्यान दीजिए। ठीक है, 2/0, 3/0 कुछ भी आप लीजिए तो उसका आंसर होगा आपका not defined, है ना। तो ये not defined क्यों हो रहा है? अच्छा, not defined या infinity का मतलब क्या हुआ कि नंबर कितना दूर तक जा रहा है या कितना छोटा हुआ हमको नहीं पता। जैसे आप एग्जाम्पल ले लीजिए, जैसे 1 2 3 4 5 8 10 8 9 3 2, मतलब ये कोई आपका ये रेगुलर नंबर नहीं है, आगे पीछे इस तरह से हो रहा है। ठीक है, और फिर पॉइंट के बाद भी और भी कुछ नंबर हो जाएगा। जैसे आप एग्जांपल ले सकते हैं रूट का, रूट में होता है ना √2, जैसा आप एग्जांपल लिए तो क्या होता है 1.21 कुछ भी आगे जाते रहता है डॉट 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 डॉट, ये कोई मेरा रेगुलर नहीं है। ठीक है, ये नंबर, तो ये क्या होता है हमारा नॉन टर्मिनेटिंग होता है प्लस नॉन रिपीटिंग डेसिमल होता है। तो नॉन रिपीटिंग डेसिमल होता है तो इसका मतलब ये क्या होता है कि इररेशनल नंबर होता है। √2 हमारा इररेशनल नंबर होता है। खैर रैशनल और इररेशनल जितना भी डेफिनेशन है, प्राइम नंबर, रैशनल, इररेशनल, जितना भी नंबर है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। फिलहाल अभी मैं इसके बारे में बताता हूँ कि ये होता क्या है कि a/0 infinity क्यों होता है, 2/0 infinity क्यों होता है। ठीक है, मतलब ये दोनों तो एक सेम ही है, तो मैं थोड़ा सा इसको समझाने की कोशिश करता हूँ सिंपल लैंग्वेज में, जिससे आप आराम से समझ सके। तो मैं पहले एक एग्जांपल लेता हूँ, जैसे मान लीजिए मैं दिया 5/2, तो 5/2 को अगर मैं सिंपल division में इसको सॉल्व करने की कोशिश करूँ तो आप कैसे लिखोगे, ऐसे लिखोगे, 5 यहाँ पर लिखोगे और 2 यहाँ पर लिखोगे, है ना। तो ये क्या होगा, 2 2 ज़ा 4, आप इसी तरह लिखते हो। फिर क्या करते हो माइनस, फिर क्या बचा ये, ठीक है, फिर पॉइंट देते हो, फिर आगे इसको फर्दर सॉल्व करते हो, है ना। ठीक है, थोड़ा और सॉल्व करिए, फिर पॉइंट देते हैं यहाँ पर, फिर यहाँ पर zero हो जाता है, फिर 2 5 जा 10, फिर ये कट जाता है, इस तरह होता है। आप ये सिंपल तरीका आपको यही पता है ना कि 5/2। उसी तरह एग्जाम्पल लिए इसका, मान लीजिए इसका तो 2/0 है, है ना, 2/0 है, तो 2/0 का कैसे लिखोगे आप, ऐसे यहां पर आप 2 लिखोगे और 0 कहाँ, यहां पर, ओके।
2 यहाँ लिखा है और 0 यहाँ लिखा है, ठीक है ना। अब आप देखिए 0 के टेबल में 2 कितने बार में आता है, ठीक है, 0 के टेबल में 2 कितने बार आता है। तो आप छोटा नंबर देखो, जैसे 5 तो मेरा 2 के टेबल में डायरेक्टली नहीं आ रहा था, तो उससे कम का देखते हैं। तो 0 के टेबल में 2 कितने बार में आता है, तो 2 नहीं आता, ठीक है। तो या फिर 2 1 से आप लेके देखें तो क्या हुआ 0, ठीक है। तो 1 बार में हम देखें पहला तो कितना आया 0, तो रिमाइंडर क्या बचा 2, ठीक है। फिर मान लिया 0 इंटू 2 किया तो 0 इंटू 2 क्या हुआ 0। तो फिर मैं आगे फर्दर इसको सॉल्व करता हूँ तो 0 2 जा 0, बचा क्या 2, ठीक। फिर मान लीजिए 3 किया 0 इंटू 3, तो 0 इंटू 3 क्या हुआ 0, तो 0 इंटू 3 0, बचा क्या 3। तो आप यहाँ पर एक देखिए एक पैटर्न बन रहा है, पैटर्न यहाँ नहीं बन रहा है कि मतलब आप कोई भी नंबर से आप मल्टीप्लाई कर रहे हो 0 को, तो आपका फाइनली क्या आ रहा है 0, और ये मेरा नंबर आगे बढ़ते जा रहा है, मतलब इसका रिमाइंडर कभी 0 होगा ही नहीं। आप समझ रहे हो, इसका रिमाइंडर कभी 0 नहीं आएगा और क्वोशेंट इसका जो है वो बढ़ता जाएगा या कम, आपको भी जैसा नहीं जरूरी है कि आप 1 2 3 लिए, आप 1 1 1 1 भी करते जाइए, आप 2 2 2 2 भी करते जाइए, कोई भी नंबर आप लीजिए ये आपका कभी ये खत्म नहीं होगा, ठीक है ना। और ये कुछ भी हो सकता है, जरूरी नहीं कि 1 2 3 या 1 1 1 1 या फिर 2 2 2 या फिर 1 2 3, आप कुछ भी नंबर लीजिए तो आपका क्वोशेंट ये बढ़ते ही जाएगा। और क्वोशेंट इसलिए बढ़ रहा है क्योंकि रिमाइंडर आपका खत्म ही नहीं होगा ना कभी। रिमाइंडर अगर खत्म नहीं हुआ तो ये नंबर कभी डिविजिबल हो ही नहीं पाएगा 0 से। तो इसलिए हम लोग 2/0 या फिर a/0 को हम लोग बोलते हैं not defined या फिर बोलते हैं infinity. तो खैर हमको लगता है यहाँ तक आपको समझ आया होगा, ठीक है, होप you understood, ठीक है। तो मैं आपको 0 बाई ए क्या होता है वो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। ये सिंपल तरीका है, आपको इससे बहुत बेहतर समझ आना चाहिए, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा और एग्जांपल लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ आपको ये चीज़ समझ आ गया होगा कि ये क्यों होता है, ठीक है। मैं इस एग्जाम्पल से इसी तरह आपको समझाने की कोशिश किया। अब मान लीजिए 0 बाय ए इक्वल्स टू मैंने क्या बोला 0, तो 0 बाय ए 0 कैसे होता है, ठीक है। तो इसका मैं एग्जाम्पल कुछ नंबर पे लेता हूँ। तो 0 बाय मान लिए आप ले लो 3 ले लो, ओके। तो देखिए मैं इसको फिर से कैसे लिखूंगा, तो 0 यहाँ लिखा है अंदर और ये डिनोमिनेटर बाहर रहेगा, ठीक है ना। अब 3 के टेबल में 0 कितने बार में आता है, मैं एग्जांपल दे चुका हूं कि 0 को किसी से भी मल्टीप्लाई करो तो 0 होगा, ठीक है। ये जब ऐसा लिखा तो ये ऐसे मैं मल्टीप्लीकेशन रूल में आपको बता चुका हूं, तो 3 इंटू 0 क्या होता है, 0। थोड़ा राइटिंग पे आप लोग ध्यान दीजिए कि राइटिंग मेरा गंदा है, ठीक है, बट आप इतना भी गंदा नहीं है कि आप नहीं समझ सकते हो, ठीक है, तो इसको आप इग्नोर कर सकते हो, हाँ बच्चों। चलिए तो मैं आपको बताता हूँ। तो 3 के टेबल में 0 कितने बार में आएगा, यहाँ पर दिख गया 3 0 ज़ा 0, तो 3 0 ज़ा 0, लीजिए आपका रिमाइंडर खत्म, ठीक है ना। इसलिए आप 0/3 को आप 0 लिख सकते हैं, या 0/4 को भी आप 0 लिख सकते हो, ठीक है। यहाँ देखिए रिमाइंडर खत्म हो गया ना, मगर उस केस में क्या होता है, रिमाइंडर आपका नहीं खत्म हो रहा था, मतलब कट नहीं रहा था, है ना। आप जो बोलना चाहिए आपका सबका डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज होता है, जैसा आपको समझ आए आप वो बोलिए, ओके। या फिर 0/a क्या होगा, 0 होगा, ओके। तो इतना आपको समझ नहीं है, इतना समझ आ गया होगा मेरे ख्याल से, ठीक है। आप समझने की कोशिश करिए, नहीं समझ रहे तो एक दो बार लिखिए अपने कॉपी में तो आपको बेहतर समझ आएगा, और नहीं समझ आया तो आप इसको प्रैक्टिस करिए, आप इसको ध्यान से 2-3 बार देखिए वीडियो को, तो ही आपको अच्छा से समझ आएगा, और खुद से एक बार ट्राई करिए तो ज़्यादा अच्छा से समझ आएगा। चलिए तो आज के लिए इतना ही, thank you, hope you like the video, so please subscribe my channel, और मैं आपके लिए इसी तरह से अच्छे अच्छे वीडियो बनाते रहूँगा। और मैं बहुत ही जल्दी आपका 10th का सिलेबस स्टार्ट करने वाला हूँ। मैं इसलिए नहीं स्टार्ट कर रहा हूँ क्योंकि बहुत बच्चों को बेसिक्स में प्रॉब्लम होता है, इसलिए मैं सीरीज़ चालू किया हूँ, सीरीज़ स्टार्ट किया हूँ आपका। जैसे एडिशन का मैं बना चुका हूँ 2 पार्ट, सब्सट्रैक्शन का भी 2 पार्ट बना चुका हूँ, मल्टीप्लिकेशन का भी 3 पार्ट बनाया हूँ। अभी division थोड़ा सा और चलेगा, ये पहला पार्ट मैं बना रहा हूँ। इससे क्या होगा कि आप लोगों का बेसिक्स में अगर प्रॉब्लम नहीं है या हो रहा है तो इसमें आपको मैं जितना भी बताया उसमें आपको सारा बेसिक्स क्लियर किया हूँ कि इससे क्या होगा कि आपका 10th का जो भी प्रॉब्लम होता है, क्योंकि मैं बहुत सारे बच्चों में देखा हूँ कि प्लस माइनस में बहुत सारे बच्चों को प्रॉब्लम होता है, ठीक है। मैं खुद एक टीचर हूँ तो मुझे पता है कि बच्चों लोगों को क्या कहाँ कहाँ प्रॉब्लम होता है, इसलिए आप लोग इसको देखिए, एक बार नहीं समझ आता तो दूसरा बार देखिए, क्योंकि देखिए बच्चे अगर आपको अच्छा नंबर लाना है तो आपको मेहनत तो करना ही पड़ेगा। मैथ्स है मेहनत का चीज़, आप सिर्फ दिमाग से सोच रहे हो कि एग्ज़ाम पास कर जाओ या फिर ऐसे पास कर जाते हैं दिमाग से भी, मगर आपको प्रैक्टिस का बहुत ज़रूरी है। क्योंकि आप जितने भी जिसको मैथ्स में इंटरेस्ट रहता है वो बच्चे लोगों को आप देखिएगा, वो मैथ्स को मतलब भगवान की तरह पूछते हैं, उनको बहुत मज़ा आता है, वो मज़ा लेके बनाते हैं। तो आप जब तक कि मैथ्स को मज़ा लेके नहीं बनाओगे तो फिर आपको मतलब इंटरेस्ट ही नहीं आएगा, इंटरेस्ट लेना पड़ेगा आप लोगों को, है ना। चलिए ठीक है, thank you.